हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अरे, एके गाड़ी चेक्कर वोच्छेदे हैं? गाड़ी रिवसले. वे, पिछोबी गाड़ी है. जल्दी, आगेसे, निकल! रोग, रोग, रोग! गाड़ी रिवसले! रोग, रोग! रोग, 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 रोग! रोग, रोग! जल्दी, अपिछेए, रुटके. यह सिर्से. यह लोग नाकपन्दी पोल्करपागे, करूलोन कोई चोरून Óक्वा. अगले 5 किलो मेड़ तक नाकपन्दी करबाऊ. सर, अमारे सभी टीमें, मैं सर अच्छी दिर चेक कर चुपी हैं, ना वो कार भी दिया और ना वो आद्मी गोलो उन्हा का बंदी ठोड़कर फागे हैं सौड़ा खत्म होई जंगा शुरू अजाता, इसका मतलब वो यहिंके योंगे सौड़ा खत्म होई जोड़कर खत्म होई जोड़कर खत्म होई लग्ता है हो, नी मुझ्युरूमों कट्ड़ा है हो? अलो, सबी सावतीरे के तरफाए लग्ता है वो माई को वाड़ा, यह तो मर चुगा है. यह वहा क्या है? और इसके चेरे पर यह लाल दपे कैसे? यह दो लोग गालियों पैठे हुए थे, यह वह उन्हें में से एक है. इसके बहुत प्रिया आरात हो चुकी है. इसके मौत कैसे हो यह उगी? यह तो इसका पार्टनरी बता सकता है. सर्व! सरी, तो भूए आजमी है, उसके पार्टनर. परिशे, हुआ क्या है, सर्? वैसे है निशाल है, सर्. तो मैंसे जल्दी तो अश्पिटल पहुचा आप, अथा मैं C.I.D. को फोन करता हूं. सर्व! हलो, C.I.D. एक आदमी मरा हुआ था और दूसरा दर्द में चिलना आ रहा था. इमान लग रहा था. हाँ, सर्. और वन लोनों के शरीफ पर लाल निशान भी थी. सर्, ये वास्पिटल से भी बात हुए, सर्व दूसरे अदमी के बारे में. तो हास्पिटल वालों ने क्या बताया? तो सिहालत काराब है, सर्, उने समझ मिया रहा हूसे हुआ क्या है? इसका मदलब उन्होंने अभी तक इलाज शुरू नहीं किया? टेस्ट कर रहे हैं, सर्, लेकिन पता नहीं क्या हुआ उसे तो अभी देख रहे हैं. कमाल है, क्या हुआ क्या होगा उन्हों को? सर, यहां इस तरव. यहां तो ऐसा कुछ खास नजर नहीं आ रहे है. चप्रणा वह जो लाल निशान थे बॉड़ी में, उसके अलावा कोई फेटल इंजरी का निशान था क्या बॉड़ी में? जैसे चाकू के निशान हो या गोली मारने के? सर, मैंने बॉड़ी को अच्छे से चेक्किया था. उस पर कोई गहाव का निशान तो नहीं था. लेकिन हाँ, सर पर एक चोड जरूर थी. क्योंकि हो सत्ता है साइद एक्सिदेंट के दोरान लगी हो. बाकी तो एलर्जी टाइप निशान थे. कि अच्छे से एक की मौत होगी और दूसरा गायल हो गया. गयालाद में कहां मिला था अपको? सर यहीं पीचे की तरह. तर देखो. वोग के पास ना तो मवाइल फोन मिला और ना ही कोई आईडी. शायद लाडी को कहीं आसपा चुपाजिया होगा? अपने नहीं पे चलके आगे? अपने शायद वक्ते नहीं मिला होगा कार में से वो समान निकालने के लिए कि वो लोग पुलिसे चुपा रहे थे. एक वर एकाल मिल जाए. आदे से जादा सवालों का जवाब अपने आप मिल जाएगा. दूसरा आदमी हमें घाय लाड़त यहाँ पर मिला होगा. सर! यह देखे से. खुल से सना हुआ हाथ ता निशान. यह देखा. जूतों के निशान भी है. चलो फिर अंदर जंगल में चल के देखते हैं. शायद यह जूते के निशान हमें कार तक लेजाएं. ठीक है. पढ़ाओ. तुम और तुमारे बाकी के ओफिसर्स, जंगल के दूसरी तरफ तलाशी जारी रखना है. हम लोग यहां पर देख क्या है. जाओ. इस अजीब आला थे इस लाश की. इसके शरीर पर यह जो पहले धब्बे थे यह लाल थे. लेकिन सारे के सारे धब्बे अजीब तरीके से काले बुड़ गए. तुम और इसके खाल भी निकलने लगी है. इतने अजीब तरह के निशाने इसके शरीर पर, निशान लाल है फिर काले हो गए है. इससे क्या हो सकता है इसे? इसके सर के बाल देखो, कितने कमजोर होगी. जरा सा हाथ लगा है तो गुच्छा बार आगया. शर ऐसा कभी ना देखा है ना सुना है. बड़ी अजीब बीमारी है इसे? मुझे लगता है यह कोई बीमारी नहीं है. यह कुछ और ही चक्कर है. कुछ और मतलब? कुछ और मतलब? तो में काम करो. लएब की सारी की सारी लाइट सारी लाइट साफ करो. पता लगेगा. ओ गॉड़! सार! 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 जर पोटी चमक रही है. माई गॉड़! इस परसे लाइट कैसे आ सकते है? जो सोच रहा था, वहीं तमसाही है. क्या? मुझे समझ में आ गए लाइट क्यों चमक रही? एसीप को फोन करो तुरन्त हॉस्पिटल में पहुचे. जो आगमी एडिपीता है, उसे भी चेक करना पड़ेगा. बाखी चीजा मैं तुम्हेरा आस्ते में सम्होता हूँ. अरे तुम चाल. बाखी चीजा मैं तुम्हें कोई भी जंदार नहीं बचाएगा? यार गोली नहीं चलाते हैं, ग्लास करदेगा नहीं तुम्हें. नीचे, बंदोगा नीचे. ठीक, ठीक. आगे मत बननना? क्या कर रहो? ब्लास्ट हो जाएगा, पागल हो क्या? आगे मत बननना? ठीको, हम लोग बात कर सकते हैं. मुझे बता, तुम्हें लोग प्लिज वाले हो. मुझे जला दूँगा? आगे मुझे गुझे। एंदू रगे में लोगे मुझे। आपके क्याने पर हमने पेशेंट को इस सेक्योर रूम में शिफ कर दिया यह वेरी गॉल पर बात क्या है देखे बात में थोड़ा आपको बाद में बताता है अख्वारू के वाई यह बस डवट तो है अई शूर एक एक जब चेकर लो हाँ ठीक है कहा है अई प्रीज कर भी अबस मिजर अंदर जाके चेक लो यहां मगर नहीं मेर पास प्रोटेक्ट कर दो कर दो कर दो कर दो है जरसान के यह तो तो यह शक्सा ही निता है देखें जो भी नर्स और वार्डबोई इस पेशेंट के ज्यादा संपर्प में आये परेले उनको बुलाईए उनका इलाज करना बहुत सरूर हुई है परकोशन तुरंत इलाज करना पड़ेगा पर इलाज के इस चीज का शुरू करने पड़ेगा आप कुछ बताइए तो सही यह मरीड एक बहुत ही खतरनाक रेडियो एक्टिव मेटिरियल के संपत में आया है और यह जो सिम्टम्स आप देख रहे ना इस सारे के सारे सिम्टम्स रेडियेशन पॉजनिंग के सिम्टम्स रेडियेशन पॉजनिंग के सिम्टम्स रेडियेशन पॉजनिंग के सिम्टम नहीं देखिए घब रहे हैं देखो पायल तुम डायरेक्ट इस रेडियोएक्टिव मैटियल के संपर्क में नहीं हाई है इसलिए तुमें इंफेक्शन होना बहुत ही कम सम्भावना इसके फिर भी सेफटी के लिए आप लोग रेडियेशन एक्सपोजर के दवाई ले लीज इसलिए में होन किया उंसे पूछता शी उन्होंने बताया कि उनके बद जितना भी रेडियोएक्टिव मेटियल था वो विल्कुल ठीक ठाक है तो और इससे कुछ भी गाइब नहीं है सरी रेडियोएक्टिव मेटियल इस तरह खुले में तो नहीं मिलता स्पेशल एजेंसिस के पास ही अवैलेबल होता भॉस यह रेडियोएक्टिव मेटियल इन्हें कहां से मिला कैसे मिला यह तो बाद में पता लगाएंगे फिलाल मैं आपको इतना बता सकता हूं कि यह बह और तो और पता निए अस किसने सारी लोग इसके संफर्क में आये होंगा। उन सब की जान भी तो खतरे में है, उनको भी दो बच्चाना होगा। सर कहीं है रेडियो अक्टिव में तो नहीं है? जिसमें ये लोग थे? कहीं पर भी होर सुनता है। सर्म के कामकर, तो इस पेशन के साथ रहे हैं। हाँ ठीक है पास। मैं इंजार करता हूँ, जब भी उसे होश आएगा मैं उसे पूछने कोशिश करूँगा कुसे मैट्रियल कहां से मिला कैसे मिला हाँ परतारिका, तुम्हें कामकर, तुम वापस से उस लाश को अची तरह से जेक करो, बता लगाने कोशिश करो अखिर ये कौन से एलिमेंट है, अची तरह से जेक करो सब अलो, ECB प्रद्जिमान ECB साब, जिन सवालों के रिकिस्तान में आप लापता है, उसका जवाब है मेरे पास मिलना चाहेंगे कौन हो तुम, और कहां पर विलोगी G-14, रुकमिनी अपार्टमेंट्मेंट्स इसकी कोई जरुवत नहीं है, ECB प्रदिवर्ट आपको मुझसे कोई खत्रा नहीं है आप चाहे ते गन नीचे रख सकती है कौन हो तुम? मयंक Intelligence Bureau Officer Intelligence Bureau और इस सरे से मिलने बुलाते हो? मज़ूरी थी कई मासूमों की जान खत्रे में और उन्हें बचाने के लिए जरूरी था कि हम यहां इस तरह कुफ्य तरीके से मिलें मासूमों की जान की बात करते हो कहिए उस रेडियो एक्टिश यहां जब आपने अटॉमें रिसर्च इंस्ट्यूशन में कॉल करके इंक्वाईरी करनी चाहिए तो हमें वहां से लटा चुका था तुमारे बस हमारे सारे सवालों की जवाब जी यहां है तो सही लेकिन वो टॉप सीक्रेट है उमीद करता हो कि CID द्वारा यह सीक्रेट लीक नहीं होगी बताओ तो सही कुछ दिन प्रले हमें इंटिप मेली थी देश में न्यूक्लियर डिवाइस आया है कुछ पता नहीं चला हमने यह बात नहीं पब्लिक मता है नहीं मीडिया में तो कि हमारे पताने से खौफ का मौफ पैदा हो सकता था लेकिन हमें जैसे ही पता चला कि इस तरह का केस आप से पास आए फौरम जले हाए लिगे पो यांक ऐसा कोई नूक्लियर डिवाइस ने ले आसा था दरशल यह नूक्लियर डिवाइस मोडिफाइ की गई है इस तरह से मोडिफाइ की गई है कि यह एक सूट केस में भी फिट हो जाए उसका वेट तकरीवन पांच कीलो है यह हो सकता उससे भी कम इतना चोटा बॉंब चोटा है मैं लिकेन बहुत बयानक है आप खुदी देख लीशे अगर यह ब्लास्ट हो गया सा तो 25 किलोमेटर के रेडियस में सिर्फ औसिर्फ तबाही होगी पांच किलोमेटर के रेडियस में जो भी इनसान रहते हैं वो तुरंथ मर जाएंगे और 20 किलोमेटर के रेडियस में अगर कोई इनसान बज भी गया तो यह तो अपाहिज हो जाएगा यह मेंटली रिटारिड हो जाएगा बग्वान न करिये बांब ब्लास्ट मुमबई में हो जाएगा तो मुमबई की क्या हालत होगी अब सोच भी नहीं सकते मयांक जब तक हम लोग हैं जब तक यह CID है तक तक इस शेयर को कोई कुछ नहीं कर सकता ना हम कुछ होने देंगे जब देंगे जब तक है जब तक है जब तोम, मेरे आवासोन सकते हो? बोलो, बोलो जब खाव तोम, जब तोम, जब तोम, जब तोम, कहा एं.. जब तोम, जब तोम, जब जब तोम किस चीज की दिलिवरी कि यह अट? लोकलियर भॉम्! अलो? अलो? अठीचापशक एप अठीचे इवें तर्दियूमन को स्वडन्स मैसेज दिए उन्से वोलिया कि थालूक हम बुला है अर्चेश अच्छा एक बाइख बता तहरा तुमने उन लोकलियर बॉम की दिली लिजी कर दी ? या भी वहींपर है। कहा है। कहा है। लोकलियर बॉम्प? नो मैं अर्ण में नहीं बताना चाहिए। तेनी देखो बताना चाहिए.... वोट सारी जिंदिगाों का सवाल है। मुझे महारी दानी नहीं, नहीं, घुब्रावथी, आई टीम तुमारे साफ है सिंता, मत करो, कोई कुछ नहीं कहेगा ओ गॉड़ तरुम के, वो गया क्या? तरुम के, वो गया क्या? तुझी कुछ गड़बड लगती है, मैं अंतर जाकर देखता हूँ कर दोगती है? तरुम के, जिसे और इसानला कि, तरुम के… तरुम के! तरुम के, जाई रू튼! जोड़ दो, प्रेख. जोड़, जोड़. यह होश में देखे, लेकिन कुछ बोल्ट नहीं पारे हैं. जब देखे, डॉक्टर को बूला. तारी काखानों देखे. शालूंके, बताना याँ, शालूंके! शॉर! शार! शार, आपको में अवास आ रही है? शार, शार, यह तो श्रोक की सिंटम्स है? कुणा बट्ट. स्टर सोमें, शारूंके शारूंके अवास आपको श्रोक. शिस्टर, आपको श्रोम का बंदवसकर और राइट ताप. चल्ए, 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 देखेशिवा जदी. कम. अभी जी, गाड़ी में रेडियेशन तो है, मगर काफी कम है. मगर बॉम का नाम और निशान नहीं. मतलब बॉम निकाल लिया गया गया गाड़ी से. सर, वो आदमी जो गाड़ी के पास खड़ा था, उसे तो उसके गाड़ी के लोगों ने मार दिया, पिर ये बॉम का गया. उसी गाड़ी के किसी दूसरे अपरादी ने निकाला होगा. इस गाड़ी का फ्यूल टाइंक भी खुला वा था. लग्टाई, जब हम लोग यहाँ पर पॉचे तब वो दाइनामिक स्टिक को जला कर ये गाड़ी को उड़ाने वाला था, नाकामंदी से भागने के बाद इसकार के अचिडेंट हुआ था ना? और उसी के बाद वो रेडियो एक्टिव रेडियेशन के सिंटम्स उन पे होने लगे हैं. पदा नहीं, वो बॉम इस वक्त होगा कहां पे. और ना जाने कितने लोग से लेडियेशन के चापेट में आएंगे. जहां पर उने वो बॉम पहुचाना था, वहां पर बॉम पहुच गया है. तो हजारों लाकोलों की जहां खत्रे में है. अजारों लाकोलों की जहां खत्रे में है. The medicine is in the IV, right? अजारों के की तबियत कैसी है. Sir, investigation तो चालो इस वक्त. कब तक चलेगी investigation? Sir, हमने कुछ टेस्स के, Sir को examined किया लेकिन लेकिन अचाना कैसा stroke हाएगा? कुछ समझ में नहीं नहीं रहा है. Sir, the security room में जो मरीज था, उसकी मौत हो गई. What? Sir, sir, मरीज मर चुका है. टॉकिस आपकी आर्लक मैस हो गए. वो न्यूक्लियर पॉम का है, उसका आमें पता नहीं. आप क्या करें? इस शेहर में हजारों लाखों सूटखेसिस होंगे. अगर जल्दी उस पॉम वाले सूटखेस को नहीं डूंडा, तो इतनी तबाही होगी कि इतिहास में वो दिन काले अक्षरों में लिखा जाएगा. कैसे तब इतसारों के साथ के हैं? कोई खास सुदार नहीं है. तारिका तो बैठी है उसके साथ. समझ में लाता किसले मुझे इतना अरुजर्टी दूला ले या क्या बताने वाला था? मैं यहां पहुचा हो लिए. यहाल होगा है. अरव्टर, वो मरीज भी मारा गया. और दोक्र साब को यह स्ट्रोक आगया. क्या यह सन्यों होग है साथ? सारुंके साथ को स्ट्रोक आया ठीक उसके पहले जब वो हमें कुछ बताने माले था? सायोग होगा लुग. डॉक्र साब को स्ट्रोक आया किसीने हमला तो निकिया अन पर है? आँ सर और रव्ट उस मारीज की आलत तो वैसे भी नाजुग ते. डॉक्टर्स जवादी चुके थे. यह कोई संजुग नहीं रूफता है? गडबड है कुछ नपित्यों, गडबड जरूर है. इसे भी साब मैं समझता हो कि इस वत आप डॉक्तर सालूंके के हालत को लेकर बहुत परेशान है. लेकिर हमें जल से जल कुछ करना होगा. अगर यह बाम ब्लास्त हो गया तो लाखो लोगो की जान खात्रे में होगे. हमारे वहां कार्तक पॉच्छने से पहले आतंकवादी बाम लेके चला गया सर. कोई और रस्रादूना होगा. बाम को जिस चीज में भी रखा होगा न अवादत पॉचने के लिए. एक रास्ता है सर. या, सर वो बाम जिसमें रखा है वो बॉक्स कंटेनर वो डेमेज़ है सर. अभी तो लेडियेशन लीक हुई है. तो सबसे पहले वो आतंक वादी उस बॉक्स को रिपेयर करवाएंगे. ताकि रडियेशन के वज़े से उनके दूसरे साथ ही उससे परवावी तना हो. और हाँ उन्हें जरुवत पढ़ेगे लेट के. लेट से ही वो कवर करेंग उस चीज को. रडियेशन के लीकेज रोखने के लिए. लेकिद ये काम जिसे एहरे गहरे का नहीं, किसी एक्सपर्ट का काम ही है. किसी जानकार आदमे का जो रेडियो एक्टिव मुटीरियल के साथ काम कर सकता है. जो जानता है इसके बारे में ये साथ. सर, खबियों को काम पे लगा देते हैं. पदा करते हैं कि ऐसा कौन-कौन है ब्लाक मार्केट में जो इस तरह का कुफिया काम करता है. साब मेरे को मालूम पड़ा कि बेकी किलास मिली इसी गेरेज में. नाम काफी खराबता सा उसका इस सम्मामले में. और इस कंटेनर को इस हीने बनाया होगा शायद. पॉइंट ब्लांक गोली मारी है. गोल-ब्लडेड मार्डर. वो आतंगवादी आया थी आपे. लेट कंटेनर बनवानी. और जैसे उनका काम हो गया, मार कर निकल गया. दिन दाड़े एक आदमी का खून हो जाता है. ऐसे कैसे हो सकता है कि किसी ने देखाना हो कुछ, सुनाना हो. खून होते वे तो किसी ने नहीं देखा. लेकिन एक गवा है, जिसने सबसे पहले लाश को देखा. जब बुलाई उसको. जतिन, जब तुमने ये लाश देखी तो यह दुकान के आसपास कैसी और आदमी को भी देखा था? हाँ, साब. दुकान से बाहर आते हुए एक आदमी को देखा था. उस पड़ मैं सड़क के उस पार था. जब वापस आदमी के जाने के पांच मिनट बाद जब मैं वापस आया तो देखा कि विक्की की लाश यहां पड़ी हुए थी. उस आदमी के हाथ में कोई सूटकेस वगरा था क्या? हाँ, साब, था ना? आपको कैसे मारा हुए? जरूरू उसी ने खुन किया. इसका हुलिया याद दे था नहीं? हाँ, साब. इसकेट बन वाल सकते हो? जी, सार. पवन, पवन, इससे क्या हुआ? पवन, उठो. नर्फ! नर्फ, डोक्टर कुम लोग जो दिए. पदाने इससे क्या हो गया? जीज. डोक्टर? डोक्टर! जीज, जी. जीज, दोक्टर सब देखें मुनटे इससे क्या हो गया? ओजुग, इससे भी प्लाइप कालो है. टेक काम करो. डोक्टर टारीका उक्क मिलाओ. पभिनी, जी. टेक काम करो, इसको दो बेतन सकत हुई, घलो時間. दोक्टर टारीका? दॉक्टर तारीका, दॉक्तर तारीका, तुल रही है आपुजी? डॉक्टर? Oh my God. इसे भी स्टोक आया, this is unbeelignable, यह हो किया रहा है? एक एग बाद इन सबको स्टोक का रहा है? समझ भिने यां तो तीन हटे-कटे लोगों को एक साथ, एक साथ स्टोोक कैसे आतोा? नइ, नए, कुछ न कुछ दो गडबर ज़रूर है, कुछ न कुछ दो कडबर है, इसक्ण ख़िय जनक बसवरी आटिफिछली स्टोक कैसे गड़ सकता। दॉक्तोर सोमिच। तर ये रेडियरेशंक की ज़जय से तो नहिं? नहीं, रिडिशन पोईजिन की वज़े से स्टोप नहीं हो सकता, पर वो जो वाटवर है, वो तो पेशिंट के बास आया भी नहीं था यह वाटवर अपको विवश मिला था नूँ जी ताप, सप्लाय रों मैं, सप्लाय रों मैं, सप्लाय रों मैं पंकच, रेडी सप्लाय रों मैं कुछ नहीं विला, जो कुछ भी है, वो यही पे है, जिसकी वज़े सी यह सब हो है इस कमरे को अच्छी तरह से चेक करो, एक एक कुणा च्छान माद़। प्रेडी, मैटर्स की नूचे लिए हो बाए च्छान में अजीव से है प्रेडी, जी, तरहिए करेओधा अप्रेड़ उसका तरह को है, जी तुम मैंने कोभी देखा हीं नहीं, यह होस्पिरली का एक इपफेपेपन्ट है यहीं नहीं तो फिर क्या हो सकता है यह मैं इससे देख सकता है बिल्गुर सब्सक्राइब रहा है कि डिवाइस में पहले कभी देखिए राइट, इस पेशल फोसेज में यूज़ किया जाते है इस डिवाइस को इस नॉरल डिस्रॉप्टर कहते है देखे, हमारा शरीर तभ ही काम करता है जब दिमाग कुछ सिगनल देता है और शरी को काम करने के लिए जैसे उठना, बैठना, ठाना, पीना या फिर बाते करना और यह सिगनल आता है न्यूरॉन्स के जरिये और यह दिवाइस दिमाग और शरीर के सिगनल को कैंसल कर देता है, इस्टरप कर देता है, और अगर ऐसा होता है, तो फिर शरीर दिमाग का इशाना समझ जी नहीं पाता है, जैसे लख्मा मार जाता है शरीर को, ऐसा लगता है जैसे स्टोक हो गया, लेकिन दरसल वो स्टोक हो इस जिवा इसको दूर लेकर जाओ, और डिस्ट्रॉय करो, नस्ट करो इसे. यस दर. इसका मतलब है यह तीनो ठीक हो जाएंगे. जी डॉक सब, बिल्कुल. लेकिन अगर हम लोग यहां पर और जादा देव रुपते हैं, तो इसका असर हम पर भी हो जाता. अच्छा, तो इसी लिए इस चीज का असर तारिक अरुसारूंखे पर हुआ. इसका मतलब है, इसका असर वाल्ट बॉय पर इसी लिए हुआ था, क्योंकि वो एक घंटा उस कमरे में था, जो इस कमरे के बाजू में है. जैटी, डॉक्सर, अब क्योंकि यह दिस्ट्रॉई कर दी है, तो अब तीनों जल्दी होश में आ जाएंगे. मगर, मगर यह दिवाइस यहां रखा केसमें होगा? उसी आतंकवादी गैंग में से किसी थी. बुटियांग जानती है कि डॉक्टर सारंखे के पास कोई जरूरी इंफोमेशन है, तो बस उसी लिए यह दिवाइस यहां लाकन दगा दिया, तो जिस सारंखे किया अदर्थ हो जाए. सब सार, कोई अंदर वाला है, क्योंकि बाहर वाला तो अंदर आई नहीं सकता. जरूर कोई हॉस्पिटल का स्टाफ है, उन लोगों से मिला है. नहीं, एसी पिस सार, ऐसा होई नहीं सकता. ऐसा ही हुआ, डॉक्टर होमेश. ऐसा ही हुआ है. अब एक बात अच्छी तरह से सुननों, जब तक वा मुझ्दिन पकड़ा नहीं जाता, इस हॉस्पिटल से कोई भी, मतलब आप भी, हॉस्पिटल से बाहर नहीं जाएगा. इस पूरे हॉस्पिटल के सारे फ्लोर्स के सीसी टीवी कैमराज के फुटेज, अभी के अभी हमें देखने है. सर, सभीफ टाक वालों की लिश्ट देख लिए, लेकिन अभी तो कुछ नहीं मिला. मिलेगा, फ्रेडी, मिलेगा, अब सीसी टीवी फुटेज देख रहे हैं नो, मिलेगा, ज़रू कुछ नगुट्टों मिलेगा. पुर्यी, पॉल्स करूँ. पताने ही क्यों मुझे ऐसे लग रहा है, मैंने देखा यसे, जाना पहचाना सा चेहरा है, कौन, कौन, येस, यह देखो, यही आदमी है वो, यह दया अभीजीत मुझे उस्केज बन वाया है, यही है, वो देखो, विकी का कौन करने के बाद यो बॉम वाला ब्रीफ किसले क अधर गया था, सर यह, यह यह नर्स कौन है, और यह क्या बात कर रहे है आपस में, यह तो मुझे पता नहीं, लेकिन एक बात तो पक्की है, कि इस हॉस्पिटल के स्टाफ में से जो भी कोई मुझे नहों के साथ मिला है ना, यह नर्स है वो, सर यह नर्स तो पायल है, यह बुलाइए उसे, सिस्टर, पायल का है, उसे अभी का भी बुलाओ, पायल, पायल तो काफे देर से दिखे नहीं होस्पिटल में, सर, पायल थो हॉस्पिटल में नहीं है, पायल हॉस्पिटल में नहीं है, मतलब पायल गायब है, अब तो कहा था ना, डॉक्र सूमिश, कि इ यह हॉश्पिटल से भाहर कोई अम्डियोंस गही थी, क्या? हाँ, एक एमरजंसी केस था, आधा खंटा पहले, एक अम्डियूंस भार गही थी बठ। कि यह पाईल से अम्डियोंस में है? वह जो न्रस है पाईल वह भी थी तुमारे साथ एंबुलेंस में हाँ साब बता रही थी कि जिस मुरीज को मुलेने जा रहे है उसका दोस्त है तो चल पड़ी मेर साथ अभी कहा है वो यह कुछ काम आद अगया उसको बीच में तो उतर गी सिर्फ हॉस्पिटल से निकलने के लिए एंबुलेंस का इस्तमाल किया था उसमें कहां उतारा कहां था उसे यह खाती पूरा जंक्शन पर उतरी साब खाती पूरा ओके थैंक्या करें सुनना भाई साब इस लड़की को देखा है क्या एक गंटे पहले यहां पर अरस कद्रेस पहना था इसने आज साब मैंने इसको देखा है मेरे रिक्से माई थी है अभी आदे गंटे पहले में इसको पांच बती सिगनल के बाद चोड़ा था ता तैंक्यू पांच बती सिगनल वहां कहा गई होगी है यह देखो ज़रूर आज पास कहीं भीटबार वाले इलाके में जाएगी यह बॉम फटने के पाद ज्यादा से ज्यादा लोगों को नुक्सान पहुचना चाहिए ज़रूर नहीं पांच बती सिगनल पर यह तो है और आसंडे बहुत साथा भीटवोगी माम पांच पाइल यहां कहीं बाहर तो दिखाई नहीं दे रही है कई मौल के अंदर तो नहीं चलीगे लिए गेंगेट से तो तो मौल के ँंदर जा नहीं सपी . सेच्यारटी चेक में पगडी जाएगी भू ँण का रेडियाズ 25 किलो मिंटर का है जरूरी नहीं मौल के अंदर बॉम रखे तो हो सकता है उसने उसने ये बॉम मौल के आसपास कही शपा के रखा हूँ चेक करते है इसके साथ तो ही आदमी है स्केच वाला एह आ निकर यहां तक पहुच गए जगे चलो बास खेल खतम तुम लोगा बाग दे ले लो पर कोई फाइदा नहीं है मैंने बॉम को एक्टिवेट कर दिया एक घंटे में यह शैर भी खतम हो जाएगा और हम भी मड़ जाएगा अबजील बॉम तो एक्टिवेट कर दिया नहीं है तो एक घंटा बच्छा हमार कवास अबादी से तो काफी दूर आगए इस बॉम का क्या करें किसी तरह डिफ्यूज हो जाए तो इंपॉसिबल अबचीट मतलब हो सकता है मंगर वक लगेगा और हमारे पास वक नहीं है मंगर अबचीट मैं सोच रह था कि इस काम के लिए हमारे दोनों का जाना जरूरी थोड़ी है कोई एक आपी जागा था बहुत है आँ बात तो तो तुम यार सही कह रहा हो बाम ज्यादा भारी नहीं है अलका है मैं लेकर जाता हूँ रोख दुगारी अरे अभीजी मैं ये कह रहा था कि तुम चले जाओ मैं ले जाता हूँ अच्छा मैं तुम्हें अकेला छोड़ दो ये नहीं वहलत है देखो मेरे आगे पिछे कोई नहीं मेरे पिछे कोई रोने वाला है नहीं किसे को कुछ फर्क नहीं पड़ता था मेरे पीछे तर पूरी फौज खड़ी हुई है मेरे आगे पीछे कौन है आगे किसने देखा और पीछे का मुझे आदमी क्या बात करे यार अगे तुम्हे कुछ हो गया न तो तु तु तारीका को क्या जाओतूंगा मैं यह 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 गलत बात है यार काम के समय मजाग अच्छा नहीं है मैं मजाग नहीं कर रहा हूँ पू किया हुआ लगता तायर में कुछ प्राब्लम में है यह पीछे वाले टायर में जचेक करो ची समय ओना था ये भी समल गए यह चीट निगए यह चीट निगए देया यह चीट निगए सर डॉक्टर तारिका और यह वाल बॉट यह तो होश में आ गए वक्र सालू के सर शालू के सालू के संपर्क में कुछ ज्यादा देढ़ है इसलिए उन्हें होश में आने भी कुछ ज्यादा समय नहीं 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 जल्दी से जल्दी होश में लाना ही पड़ेगा क्योंकि सालू के पास कोई इंपोर्टन इंफरमेंचे नहीं और इसलिए तो यह सब हुआ है अपेक बदे उन्हें यह किया है बस सर किसी भी तरह अभीजी सर और दया सर उस बॉम को डिफ्यूज करतें नहीं त तुम्हें गड़े गाड़ी से बाहर निकाल दिया और खुद निकल पड़ा एस उसाइड मिशन पर तुम्हें उसे जाने पिया उसने तो के सोतार दिया मझे अभीजी सर ऐसा मत कहिए इसका मदलब दया सर वापस नहीं आएंगे ए प्रेडिक कुछ नहीं होगा दाया करें तो डिफ्यूज भई आतंगवादी करेंगे जिन्होंने उस पर पासवर्ट डाला है और सारे के सारे मारे चा चुके हैं तो याट, सर द्यासर कून ही नहीं उड़ा रहे हैं यहाल स.. सरुंके, सरुंके, तो खीकतो है? नूकले, बोम… बोम? क्या पताने वाला तुस्य जल्दी बता? पासवर्ट... पासवर्ट जानता है तु? वहिधे, लिखे, भिधे, रियुभेट.. रेम्डू, रेम्डू रेम्डू, रेम्डू… बेल बैचरे, यह लिक्किन, फोनने उटाराए? यहाँ, तेया? मेचरे, बेचिक के देखो. अबजीत के मेसेज, कोड मिल गया? यहाँ, अबजीत, पासवर्ट मिल गया है, पासवर्ट है, पासवर्ट है, तेक मिल, तेक मिल, तेक मिल. अबजीत, बोलो, क्या कोड है? रेन्बो. रेन्बो? इकी पैड में अलफबेट नहीं, यह सब नंबर्स है. अलफबेट नहीं? यार, ऐसा कैसे हो सकता है, उसमें देखो ना, कहीं होगा अलफबेट के लिए जगे? रेन्बो का आर, आर का देखो, पंकाच, जदी बता, वैल्यू क्या निकांदे, देखो, रेन्बो. मैं नंबर बोलने वाला हूँ, वो नंबर ट्राइप करना, ओक्या? अरे, टाइम नहीं है. सर, यह बंदा से. यह यह नंबर नंबर दे रहा हूँ, उसको टाइप करना, कौँसा नंबर ट्राइप करना? कौँसा नंबर ट्राइप? 1-8, एक मिर, एक मिर, एक मिर, एक मिर. हाँ, बोलो, 1-8, 1-9, 1-9, 1-9, 1-4, 1-4, 1-4, 1-5, 2-5, 2-3. जल्दी, कोछ नहीं नहीं? यह खी. बुह बिज्द, बंदी शक्तिवेट नहींगा. ट्राइप हो सकत है, ठीक से टाइप नहीं हो, क्या रहा हूँ? हो भी जीछले, जल्दी पता हूँ यह. 6 Minutes 3 सेकंड वचैंद सेला सेला. 1-8, 1-9, 1-9, 1-4, 2-9, अबिजीत, कुछ नहीं हो रहा है, वह कीपैड का बटन दबाता हूं तो म्यूजिक, म्यूजिकल ट्वुन पर चाहिए, बस और और कुछ नहीं यह म्यूजिकल अवाज कैसी? कणिया पासवर्ट म्यूजिकल तो नहीं? रेन्बो, रेन्बो एक मोबल ट्यून है ना, जार देखो, हाँ, टून, जल्दी करो यार, टाइम नहीं है, एक चेकर नेक्ट, यह, क्या है, सुनाओ, सुनाओ, देया यह ट्यून सुनो, और उसमें यह ट्यून को डालने की कोशिच करो, अवजीत, यह म्यूजिक तो यह यह यह, यह कीपळब बज़गे रहे है, यह सुनो, यह यह, वान, टू, तरी, फॉर, फइफ, फऽ्ञ, नहीं, यह, पाँच नम upfront तक, एक एक मुजिक mandar hा है, उसके बाद यह, मुजिक चेंज होता है, यह सुनो, इसके बाद यह सुनो, यह, सुनो, यह लिखते लि 1-2-3-4-5 है, 5-4-3-2-1 करो, 1-3-5-5-4-3-2-1 कुछ भी, रेंडम करो, रेंडम आरे, कार्टो रहा हूँ यार यार, ट्राइ करो, कुछ करो सर, कोशिश कर रहा हूँ सर, यह कुछ जम मेरा है नहीं हो रहा अभी जीद, सर, यह नहीं हो रहा रहा सर सर, 40 सेकंड़ चें, सर, कोशिश करो यार, हम लोग, हम लोग है साथ पे तुम्हारे शाइद वक्त आगिया यार, कुछ नहीं होगा तुमें तया तुम्हें सामत बालो, प्लिक्स, तुम्हें करना ही पड़ेगा ट्राइ करो देया, ट्राइ करो, अरे कतो रहा हूँ यार, मैं और क्या करो, ट्राइप गतो होगा सर, तुम्हें लोग, तुम्हें लिए ना दोस्तुने कर दोस्तुने